हलो गाइस नमस्कार दोस्तों मैं देवाराच पोथ मेरे युटिब चनल DSR देवा म्यूजिक में आप सभी का स्चागत करता हूँ इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ साजन मूरी का देखा है पहली बाद साजन की आखों में प्यार साउं का ये ही स्टाडिंग म्यूजिक ये बहुती इंट्रेस्टिन मूजिक है और बहुती ज़्यादा टाफ भी है इस मूजिक को बहुती कम लोग यूटिब पर सिखाते हैं दोस्तों इस मूजिक को अच्छे से सीखने के लिए मेरे इस ट्यूटरियल वीडियो को शुरू सनीकर आखिश तक पूरा देखिए और यदि ये ट्यूटरियल वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेरे इस वीडियो पर लाइक, शेर, कमेंट और मेरे यूटिब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना चलिए अब हम इस प्यारे म्यूजिक को सीखना स्टार्ट करते हैं दोस्तो ये म्यूजिक ओरिजिनल सॉंग में कैसा प्ले हुआ है इसको जानने के लिए मैं आपको ये म्यूजिक एक बार रियल इस पीडियो प्ले करके बता देता हूँ जैसा की सौंग में प्ले हुआ है उसके बाद हम इस म्यूजिक को कीबोर्ड पर प्ले करना सीखेंगे ठीक है ध्यान से दिखेगा ठीक है तो इसी तरीके से म्यूजिक प्ले होता है ओरिजनल सौंग में अब इस म्यूजिक को प्ले करना सीखने के लिए सबसे पहले आपको कीबोर्ड पर लगा लेना है संतूर की वाइस संतूर की आवज लगाने के बाद हम इस म्यूजिक को A note से play करना सीखते हैं देखिए ठीक है एक और बार देखिए इसको हमें fast play करना है कैसे देखिए इस तरह से play होगा ठीक है अब इसके बाद हमें लगा लेना है string की voice और string का music हम E note से play करना सीखते हैं देखिए ठीक है यहाँ पर दो touching note है देखिए अब इसको fast play करना जैसे song में play होता है देखिए इस तरह से अब फिर सहमें लगाएंगे यहाँ पर संतूर और संतूर का वही music की हाँ पर हम repeat करेंगे A note से देखिए ठीक है और फिर सहमें लगाना है string अब string का music हम E note से play करना सीखते हैं देखिए ठीक है इसको अब fast play करना देखिए इस तरह से ठीक है अब फिर सहमें लगाएंगे यहाँ पर संतूर और आगे का music हम G note से play करना सीखते हैं देखिए ठीक है एक और वाल देखिए अब इसके बार हमें लगा लेना है string की voice और string का music हम D note से play करना सीखते हैं देखिए ठीक है फिर से देखिए D note से यह जो last वाल हमने play किया है ना G से यहाँ पर हमें double hand से play करना है देखिए ठीक है अब इस music को भी हमें fast play करना है जैसा song में play हुआ है देखिए इस type से ठीक है अब इसके बार फिर से हम लगाएंगे संतूर और अब संतूर का बड़ा music यहाँ पर आएगा जो हम A note से play करना सीखते हैं देखिए सबसे पहले ठीक है अब E note से अब फिर से A note से आगे का music अब इसके आगे E note से ठीक है अब इसके आगे का music G note से अब इसके आगे D note से ठीक है फिर से देखिए D note से ठीक है अब इसको हमें fast play करना है जैसा कि song में play हुआ है देखिए इस तरह से ठीक है अब इस संतूर के music को जितना भी हमना भी play करना सीखा है जो बड़ा music थर संतूर का इस पूरे music को मैं आपको एक बार fast play करके बता देता हूँ कि fast कैसे play होगा देखिए ठीक है इस तरह से play होगा अब इसके बाद हमें लगा लिना है string और अब इस string का music हम E note से play करना सीखते हैं देखिए सब से पहले फिर D से अब इसके बाद F से running music, ultra running music ठीक है, descending में जाना है देखिए ठीक है फिर से देखिए इस string के music को सबसे पहले E note से फिर D note से अब F note से descending running music ठीक है अब इस string के music को हमें fast play करना है कैसे देखिए अब दोस्तों यहां पर हमने इस music को play करना तो सीख लिया है अब इसी music को मैं आपको slow motion में play करके बता देता हूं पूरा एक साथ हो सके तो आप भी मेरे साथ play करने का try किजिएगा ठीक है बहुत ही मज़ा आएगा इस music को आपको play करने में चलिए start करते हैं अब दोस्तों आपको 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 आपक खीक है अब दोस्तों आज का ये टुटिरल वीडियो आपको कैसा लगा ये इस वीडियो के कमेंड बॉक्स में कमेंड करके ज़रूर बताईए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना अब मैं आपसे मिलता हूँ नेस्ट वीडियो में एक नए म्यूजिक के साथ अब मैं आपसे मिलता हूँ झालना